महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कार्तिक महीने में हम स्नान करते हैं, पूजन करते हैं। तुलसी पूजन का तो विशेष महत्व होता है इस महीने में। इसी महीने में देव उथनी एकादशी के दिन, यानी कि देवोत्थानी एकादशी के दिन हम सब Tulsi Vivah करते हैं। कुछ स्थानों पर द्वादशी तिथि को भी Tulsi Vivah होता है। बहुतायत स्थानों पर एकादशी को ही Tulsi Vivah होता है और वही विवाह जो है श्रेष्ठ विवाह माना जाता है। तो कुछ प्रश्न आपके भी थे कि क्या कार्तिक मास में जो स्नान करते हैं तो स्नान पूजन करने के बाद क्या तुलसी का विवाह करना अनिवार्य है, तुलसी के गमले को दान देना अनिवार्य है? तो ये सब जो जानकारियाँ हैं वो आपको इस वीडियो में मिलेगी। और Tulsi Vivah बहुत आसानी से कैसे कर सकते हैं, पहली बात तो ये बता दूं दोस्तों कि Tulsi Vivah कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो बहुत बड़ी चीज़ है या फिर बहुत ज़्यादा सामान लगने वाला है, आप नहीं कर सकते हैं। निश्चित रूप से आप कार्तिक मास में स्नान दान करते हैं तो तुलसी का पौधा आपके घर में होगा। रही बात दान करने की, तो दान करना बिल्कुल आवश्यक नहीं है। यदि आप सिर्फ पूजन के लिए कार्तिक मास में तुलसी लाते हैं तो आप उनके विवाह के उपरांत उनका दान कर सकते हैं, लेकिन आप हमेशा घर में उन तुलसी माँ को रखते हैं, हमेशा पूजन करते हैं तो दान की आवश्यकता नहीं है। अब एक चीज़ बता दूं कि कार्तिक मास में यदि आप स्नान करते हैं, आप चाहें तो नहीं कर सकते हैं Tulsi Vivah, कोई भी पूजा पाठ आपको बाध्य नहीं करता है, लेकिन करेंगे तो इसके लाभ अनेक हैं। Tulsi Vivah करने से सबसे पहले तो ये जो आपको जानकारी बता दूं कि Tulsi Vivah करने से महिलाओं का सुहाग जो है सलामत रहता है, सुखी रहती हैं, दाम्पत्य जीवन उनका सुखी रहता है। तो सुहाग से जुड़ी हुई जो परेशानियां हैं उसको दूर करती हैं तुलसी माँ, क्योंकि कहा जाता है कि तुलसी सुहाग के लिए वृंदा स्वरूप जो है, हैं। आप जानते हैं कि तुलसी जो है पिछले जन्म में वृंदा थी, उनके पति जालंधर जो कि बहुत कुकर्मी थे, राक्षस थे, और वो तुलसी माँ के प्रताप से ही जीवित रहे, उनको मारा नहीं जा सका और तब तक नहीं मारा जा सका जब तक कि नारायण भगवान विष्णु जो है छल से उनके सतीत्व को, यानी कि वृंदा के सतीत्व को छल से जब भगवान विष्णु ने तोड़ा तब जा कर के जालंधर की मृत्यु हुई। और ऐसा आप सभी जानते भी होंगे, इसलिए कथा को बहुत विस्तृत नहीं बता रही हूँ। तो कहा जाता है कि तुलसी के सिर्फ स्पर्श मात्र से, उनका विवाह पूजन इत्यादि करने से महिलाओं का सुहाग जो होता है वह दीर्घायु होता है, सुहाग संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। तो यदि मेरी राय माने तो मैं यही कहूँगी कि Tulsi Vivah करना अनिवार्य है आपको, और ज़रूर करें, हर घर में होना ही होना चाहिए। अब एक साधारण सी विधि बताती हूँ। Tulsi Vivah को आप बिल्कुल ऐसे ना समझे, देखिए बहुत जो है कि बड़े तरह से भी लोग करते हैं ब्राह्मण को बुला करके, और बहुत छोटे तरीके से भी करते हैं। तो मैं बहुत आसान तरीके से बताऊंगी आपको कि किस विधि से आप जो है Tulsi Vivah कर सकते हैं। सबसे पहले तो जो आपकी तुलसी का गमला है, कभी भी घर में तुलसी कोई ऐसे नहीं लगाया जाता, हमेशा उनको गमले या फिर क्यारी में करके ही लगाया जाता है। तो आपका जो गमला है, क्यारी है, उसको आप जो है कि उस दिन साफ़ कर लें। साफ़ करने के बाद यदि गेरू एक पदार्थ आता है, गेरू यदि आपको पता हो तो ये जो है नारंगी रंग का, डार्क नारंगी रंग का होता है, तो आपको वो मिल जाएगा बाजार में। पूजा पाठ में इसका उपयोग काफ़ी शुभ माना जाता है। उससे गमले को जो है हम चारों तरफ से लगा देते हैं, वो जो गेरू बोला जाता है। और आपके यहाँ यदि गमला पेंट है तो आवश्यकता नहीं है, जैसे पीले रंग का पेंट है, लाल रंग का, कोई भी कलर से है, यदि आपका गमला पेंट है तो ज़रूरी नहीं है कि वो लेप जो गेरू का लेप है आप गमले पे या तुलसी क्यारी पे करें। अब वहाँ पे पास में कोई रंगोली बना लें, रंगोली बना करके बीच में तुलसी माँ को रख लें। अब बहुत लोगों को समस्या आती है कि उनके घर में शालिग्राम जी, ठाकुर जी है ही नहीं, तो वो विवाह किसके साथ करें? तो देखिए, भगवान विष्णु की कोई भी फोटो हो आप उसे रख कर विवाह कर सकते हैं। वो फोटो जो है माँ लक्ष्मी के साथ नहीं होनी चाहिए, अकेले नारायण हो, चाहे बाल स्वरूप का कोई फोटो हो, चाहे नारायण हो, आप उनको तुलसी माँ के गमले में या फिर अलग भी रख करके उनका विवाह कर सकते हैं। विवाह करने के लिए आपको जैसे मैं विधि बताती हूँ, गौरी गणेश बना लीजिए। गौरी जो है वह हल्दी की बना लें, गोबर मिल जाता है तो गाय का गोबर ले लें और उससे बना लें, अति उत्तम होता है। और गणेश जी, जैसा कि मैं आपको हर पूजा पाठ में बताती हूँ कि सुपारी जो होती है उस पर कलावा लपेट कर गणेश जी का स्वरूप मानकर उनका पूजन होता है। सर्वप्रथम गौरी गणेश का पूजन करें, कलश रखें, कलश में जो है कि हल्दी सुपारी सिक्के डाल करके पांच पल्लव डालें। आम की पत्तियां जो होती हैं उनको पाँच सात की संख्या में डाल सकते हैं, डाल करके ऊपर जो है दीप कलश प्रज्वलित कर दें। तो ये हो गई विधि। आप सभी जानते हैं कि सबसे पहले गणेश जी को स्नान इत्यादि करा के गौरी माता को सिंदूर लगाना, स्नान कराना, ये सब करके उसके बाद भगवान विष्णु की पूजा होती है। माँ तुलसी की पूजा करके उनको सोलह श्रृंगार आज के दिन चढ़ाया जाता है। तो यदि आप सोलह श्रृंगार चढ़ाएं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं चढ़ाते हैं तो कोई बात नहीं, आप जो है सिर्फ काजल, बिंदी, चूड़ी, देखिए बहुत स्थानों पे काजल नहीं चढ़ाया जाता है, तो यदि आपकी पारिवारिक मान्यता ऐसी है कि आप काजल इत्यादि नहीं चढ़ाते हैं तो आप उसके अनुसार करें। तो बिंदी, चूड़ी, मेहंदी, ये सारी चीज़ें ले लें, एक छोटी सी चुन्नी ले लें। यदि आप साड़ी चढ़ाना चाहते हैं तो चढ़ा लें। और ये सारी चीज़ें चढ़ा करके जो है आप चाहें तो ब्राह्मण को पूरा का पूरा दान दे सकती हैं, कुछ अपने लिए रख करके। लेकिन मैं ये कहूँगी कि इसमें से कुछ ना कुछ आप ब्राह्मण को दान जरूर दें, क्योंकि कहा जाता है कि दान देने से सुहाग जो है आपका सही रहता है, पति की जो स्वास्थ्य है या फिर उनके काम में बरकत बनी रहती है। तो ये काम कर लें। और अब बारी आती है कि आप विवाह कैसे कराएंगे। तो एक कच्चा सूत ले लें, तुलसी माँ के गमले के जो तुलसी माँ है उनकी पत्तियों में बांध दे। नारायण का जो वस्त्र आपने पीले रंग का पहना दे, उनको पीले रंग का कपड़ा जो था होता है उसको नारायण को पहना दे और उससे जो है सूते से दोनों को बांध दें, यानी गठबंधन कर दें। उसके बाद जो है वहाँ रख दें। और आप बड़े साधारण सरल भाव से आप चाहें तो घर में कुछ पकवान बना सकते हैं मीठा, चाहे तो बाजार से मिठाई फल इत्यादि मंगा कर उससे भोग लगाएं। भोग लगाने के बाद चंदन टीका, धूप बत्ती करें, अगरबत्ती जलाएं। अब यदि कार्तिक मास में आपके पीरियड के दौरान आपका कोई जो है शाम को दीपक या पूजा छूट गई है तो आप उतने दीपक चाहे तो गिनकर जला सकते हैं। चाहे तो आपने कार्तिक मास में स्नान नहीं किया, पूजन नहीं किया, तो चाहे तो आप तीस दीपक भी आज के दिन तुलसी माँ के पास प्रज्वलित कर सकते हैं। लेकिन आपने मान लो कि आपने सारे नियम विधि निभाई तो भी आप पाँच ग्यारह इस तरह की संख्या में दीपक जो है वहाँ प्रज्वलित कर दें।
प्रज्वलित करने के बाद दोस्तों आप जो है वह तुलसी माँ को गठ जो गठबंधन मैंने बताया वो करने के बाद आप तुलसी माँ को सिंदूर लगाएं। जो चूड़ियाँ आप लाई हैं तो यदि आपकी तुलसी माँ की टहनी थोड़ी सी जो है कि वो बर्दाश्त कर सकती है चूड़ी को, चूड़ियों के भार को, तो एक या दो चूड़ियाँ उनको पहना दें, बिंदी लगा लें। इस प्रकार जो आपसे हो सकता है उनका श्रृंगार करें। तुलसी माँ को, नारायण को पीला चंदन, पीले वस्त्र, जनेऊ इत्यादि पहनाए जाते हैं। पहनाने के बाद भोग लगाया जाता है और जो मैंने बताया गठबंधन, तो आप चाहें तो उससे फेरे दे सकते हैं, नहीं चाहें तो सिर्फ जो है आप तुलसी माँ की जय नारायण का नाम लेते रहें। और उसके बाद अंत में तुलसी जी और विष्णु जी की आरती गाई जाती है। आरती गाने के बाद बैठ करके महिलाएं चाहें तो वहाँ भजन इत्यादि गा सकती हैं, भजन गाएं, तुलसी माँ के गीत गाएं, ये सारी चीज़ें होती हैं जो कि गाई जाती हैं। ऐसा माना जाता है। विवाह गीत यदि आपको आती है तो वो भी गा सकते हैं। तो ये तुलसी माँ की विवाह की सरल साधारण सी विधि है। एक चीज़ और बताती हूँ, यदि आप चाहें तो जो धागा मैंने बंधवाया उसी धागे को हाथ में भगवान विष्णु की फ़ोटो लेकर के तुलसी के गमले की तरफ सात परिक्रमा करने से जो फेरे हम लेते हैं शादी में, उस प्रकार की विधि निर्वाह की जाती है। तो यदि आपके यहाँ ये विधि होती हो तो करिए, नहीं होती हो तो साधारण सी विधि जो मैंने बताई वो विधि करें। और आप जो है कुछ भी गाना आता है तो गुनगुनाएं, नारायण को, तुलसी माँ को सुनाएं। इस विधि से करके तुलसी विवाह जो है वह समाप्त होता है। इस वर्ष तुलसी विवाह 15 नवंबर 2021 को मनाया जाएगा। तो 15 नवंबर को सोमवार का दिन पड़ रहा है, तो आप तुलसी विवाह करें। भगवान विष्णु के साथ तुलसी का विवाह करने से आपका दाम्पत्य जीवन भी सुखी होता है। तो अब जो, जो विधि मैंने बताई वो आप देख ही लिए कि कितनी साधारण, कितनी आसान सी विधि मैं आपको बताई हूँ। तो ये तो घर में हर कोई कर सकता है, ना तो बाहर से आपको बहुत सारे सामान मंगाने की आवश्यकता है और ना ही आपको कोई बहुत बड़ा आडंबर करने की बात है। हाँ, एक चीज़ मिल जाए जैसे कि ईख गन्ना जो कहते हैं वो मिल जाए तो वो ला करके तुलसी माँ के गमले के किनारे रख के उससे उनका मंडप बना दें। तो ये सारी विधियाँ करके आसानी से घर में तुलसी माँ का विवाह किया जा सकता है। और भगवान तो भाव के भूखे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आपका भाव देखते हैं कि आपने किस भाव से तुलसी माँ का विवाह किया है। विवाह करने से जिन लड़कियों के यानी कुंवारी लड़कियां यदि विवाह करती हैं तो उनको मनवांछित वर की प्राप्ति होती है और विवाह की उनकी इच्छा शीघ्र पूर्ण होती है। लेकिन हाँ, कुंवारी लड़कियां सिंदूर बिल्कुल ना लगाएं, सिंदूर उन्हीं से लगवाएं जो सुहागिनें हैं। तो आपको तुलसी माँ की एक एक पत्तियों को सिंदूर से आज के दिन जो है उन पे सिंदूर लगाना होता है। तो इस तरह करके तुलसी विवाह संपन्न हुआ और उम्मीद करती हूँ जानकारी भी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।